नमस्कार दोस्तों, हर्शित दिवेदी एजूकेशन में आपका स्वागत है, मेरा नाम है विनीच सागर, आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक किलर इंसेट के बारे में, जिसे आप बोल सकते हैं लाश ले जाने वाला कीड, इसका नाम है अकैंद आस्पिस पिटैक्स, दे जोटे इंसेक्स को खाते हैं और उन इंसेक्स के शरीर के अंदर जो फ्लूइड है, उसे पी लेते हैं, अब जो डेट बोली बचता है ना, उसे अपना पीट में रख देते हैं, इसी तरह जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, एक टेम पर कम से कम 20 डेट बोली तक ये फेके फाग जाएंगे, तो जैसे मैंने आपको बोला, एक एक एसासिन बग स्पीशेस है दोस्तों, जो प्राइमरली चीटियों को खाते हैं, और चीटियों का सेस्का जिते भी छोटे चोटे इंसक्स से उन्हें भी खाते हैं, जैसे कि फ्लाइज हो गया, स्मॉल ग्रास हो हो गया, बीटिल्स हो गया, तो जैसे मैंने आपको कहा, यह बेसिकली एक सल्फ डिफेंस मेकान समय, या फिर आप कैमो फ्लाइज बोल सकते हैं, क्या होता है, कुछ स्पीशेस दुष्मन से बचने के लिए अपना अपेरेंस चेंज करते हैं, उसे कैमो फ्लाइज बोलते है जैसे कि गिरगिट के बारे में आपको पाता है, वो अपना कलर चेंज करते हैं, अब आपको ध्यान रखना है, देखिए, यह जो काम है न, डेद बोडिस कैरी करने वाला, यह केवल अक्यांद आस्पीस पीटैक्स का निम्फ करते हैं, निम्फ मतलब क्या होता है, एक इंस उससे पहले का जो स्टेज है, जब उनका gradual transformation होते रहते हैं, उससे आप निम्फ बोल सकते हैं, तो केवल निम्फs of the species create a pile of ant carcasses on their backs for camouflage, आडल्ट यह काम नहीं करते हैं, तो यह इंसेक्ट, अक्यांद आस्पीस पीटैक्स, कौन-कौन से रीजियन्स में पाय जाते हैं, या फिर कौन-कौन से रीजियन्स के लिए ये endemic है, East Africa near Lake Victoria, इन countries including Uganda, Kenya and Tanzania, also seen in West Asian country, Lake Victoria का location देखिए, Lake Victoria actually 3 countries में spread है, one is Uganda, second is Kenya, third is Tanzania, साथ-साथ में एक important zoological टेम के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, जो इस topic से related है, वो है necrophoresis, necrophoresis मतलब क्या होता है, it is a sanitation behavior, sanitation behavior माने, साफ करने वाला एक behavior, सफाई maintain करने वाला एक behavior, found in social insects, such as ants, bees, wasps and termites, करते क्या है दोस्तों, they carry away the dead bodies of members of their colony from the nest or hive area, देखे, इन insects का जो colony है, colony माने जहां पर यह रहते हैं, अगर उनके कोई भी member का death हो जाता है, तो वो dead bodies को वो same time उथर से carry away करते हैं, उसे necrophoresis बोलते हैं, तो basically यह एक sanitation behavior है, colony को साफ रिखने का, साफ maintain करने का एक behavior है ना, हम भी यही करते हैं ना, इसी member का death हो जाता है, तो dead body को उठा के उथर से ले जाके दूसरे कोई जगा पे लेके जाते हैं और दफना देते हैं, अब यह जो insects है वो दफना आते तो नहीं है, कम से कम जहां पे लोग रहते हैं, उथर से उठा के दूसरे कोई जगा पे लेके जाते हैं, इसे necrophoresis बोलते हैं दोस्तों, पर जाएंगे समाज़ तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे दोस्तों बेसिकली अपने शरीर का एक पार्ट को छोड़ के चला जाना आसे self-defense mechanism इसे एक्चुली जोलजी में बोलते हैं autotomy, autotomy को self-amputation भी बोलते हैं it is the behavior whereby an animal sheds or discards one or more of its own appendages, usually as a self-defense mechanism to elude a predator's grasp or to distract the predator and thereby allow escape, सबसे अच्छा एक्जामल है दोस्तों lizard जो करते हैं, यह अपना जो tail है, पूछ है, यह छोड़ के भाग जाते हैं ना, किस लिए करते हैं, दुश्मन को divert करने के लिए और lizards की एक ability यह है, यह जो पूछ है, या फिर tail है, यह फिर से regenerate हो जाएंगे, ठीक हैं पर सारे animals का ऐसा नहीं है, उनका body parts regenerate नहीं होता है, पर lizards का normal case में regenerate होते हैं इसे autotomy बोलते हैं, पर ध्यान दीजिएगा, हमारा acanthaspis petax जो करते हैं, इसे autotomy भी आप बोल दी सकते हैं क्योंगि यह इनका body part थोड़ी है, तो यह method basically एक camouflage आप बोल सकते हैं, जो दुस्मन से बचने के लिए यह insect develop किया है तो यह necrophoresis, autotomy, यह सब के बारे में मैंने आपको इसलिए बताया है, क्योंगि यह सारे related topics, examination perspective में आपके लिए important है ठीक है, finally और भी कुछ important defense mechanisms के बारे में discuss करते हैं, जो कुछ animals use करते हैं, दुस्मन से बचने के लिए number one is playing dead, यह आपने देखा होगा, कुछ animals जब danger face करते हैं, so they pretend to be dead, ऐसा लगेगा कि वो मर गया, ठीक है, इसे थनाटोसिस बोलते हैं, ध्यान दीजेगा थनाटोसिस, और कुछ animals ऐसा कुछ fluid emit करते हैं, जिसका बदबु बहुते हैं, तो वो बदबु की वज़े से, जो उन् उनके, उनके जो दुस्मन हैं, वो भाग जाएंगे, ठीक है, for example, African elephants, African elephants के ओपर कोई अटाक होते हैं, वो अजीब तरीके का एक आवास निकालते हैं, और एक तरीका है दोस्तों, mimicry, mimicry मतलब क्या होता है, दूसरों की आवास को imitate करना, है कि नहीं, अब कुछ animals and birds के पास भ जालेंगे, जिसे सुनकर दूस्मन भाग जाएंगे, दूसरा purpose है, शिकार करने के लिए ये यूज़ करते हैं, जैसे कि for example, African four-tailed drongo bird है दोस्तों, ये mere cats को mimic करते हैं, mere cats एक warning call देते हैं, देखिए mere cats आपने देखा होगा, ये colony में रहते हैं, एक साथ रहते हैं, अब mere cat का एक warning call है, जिसे सुनकर सारे जो mere cat से वो भाग जाते हैं, अब mere cat किसी और animal का शिकार करके खा रहे होंगे, तब ये African four-tailed drongo bird जो है, उथरा के ये warning call निकालेंगे, ये सुनकर सारे mere cat भाग जाएंगे, और वो जो खाना छोड़के गया होगा, ये African four-tailed drongo bird खाएंगे, ठीक अगला है chemical features, अब ये chemical features के आप सबको पता है, दोस्तों कुछ animals में poison रहते हैं, वो secrete करते हैं दुष्मन से बचने के लिए, जैसे कि snakes हो गया, कुछ frogs हो गया, ये तो आपको पता है, and finally volvation, volvation मतलब क्या होता है, this is very important, it is a defense behavior in certain animals, in which animal rolls its own body into a ball, armadillo के बार में अपने सुना ह ये है armadillo, इनके उपर जब कोई threat होते हैं दोस्तों, ये एक ball जैसा बन जाता है, ठीक है, इसे volvation बोलते हैं, अब ये ball बनने से फाइदा क्या है, फाइदा ये है, इनके शरीर का जो hardest part है, वही बाहर दिखेगा, बाकी जितने important organs वगरा है, इनका हाथ, पर, मुह, सब बाहर में बताऊंगा, जो आपके examination perspective में important है, प्लीस comment box में बता दीजेगा, नाउ, जाने से पहले आपसे एक सवाल है दोस्तों, ये process in which animals replace, amputated body parts is called us, इस question का answer आप मुझे comment box में बता दीजेगा, थैंक्यू फॉचिंग बाइबाइब, वाइब, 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